नमस्कार, आप देख रहे हैं हरियाणा का सबसे बेहतरीन न्यूज चैनल, जहां मिलती हैं आपको सिर्फ काम की खबरें। मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल नोटिफिकेशन के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए बढ़ते हैं आज की पहली खबर की तरफ। दिल्ली एनसीआर में अगले 48 घंटे में बदलने वाला है मौसम। दिल्ली एनसीआर में दो दिन बाद मौसम बदल जाएगा। कई इलाकों में बादल छाए रहेंगे तो वहीं गरज के साथ बूंदाबांदी भी हो सकती है। हालांकि तेज बारिश की कोई संभावना व्यक्त नहीं की जा रही है। वहीं मौसम विभाग ने रविवार को तेज वहीं मौसम विभाग ने रविवार को दिन में तेज हवाएं चलने का पूर्वानुमान लगाया है। हालांकि सोमवार को मौसम सामान्य रहेगा। मौसम विभाग की वेबसाइट पर उपलब्ध जानकारी के अनुसार मंगलवार को मौसम बदल जाएगा। दिल्ली एनसीआर के कई इलाकों में आकाश में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। बादल गरज सकते हैं तो कुछ जगहों पर बूंदाबांदी भी हो सकती है। हालांकि तेज बारिश की कोई संभावना नहीं जताई गई है। इसके बाद बुधवार को दिन में तेज हवाएं चलेंगी, जबकि गुरुवार और शुक्रवार को मौसम साफ रहेगा। किसी भी व्यक्ति के साथ ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी होने की स्थिति में राष्ट्रीय साइबर अपराध रिपोर्टिंग पोर्टल पर शिकायत करने के लिए अब एक नया हेल्पलाइन नंबर 1930 यानी 1930 जारी कर दिया गया है। इसके माध्यम से जिस व्यक्ति के साथ वित्तीय साइबर अपराध हुआ है वह इस नंबर पर तुरंत शिकायत करके उन रुपयों को फ्रीज करवा सकता है और कुछ औपचारिकताएं पूरी करने के उपरांत अपने रुपयों को वापस भी ले सकता है। वहीं पहले लॉन्च किए गए हेल्पलाइन नंबर यानी एक सौ पचपन दो सौ साठ को धीरे धीरे चरणबद्ध तरीके से समाप्त किया जाएगा। इस संबंध में पुलिस की तरफ से नागरिकों को साइबर अपराध के संबंध में जागरूक करने के लिए एक एडवाइजरी भी जारी की गई है। आधुनिक हरियाणा के विजन और जनता से किए गए वायदों पर आधारित होगा हरियाणा का बजट। सीएम मनोहर लाल ने कहा है कि आधुनिक हरियाणा के विजन को ध्यान में रखते हुए इस बार बजट पेश किया जाएगा, जिसमें जनता से किए गए सभी वायदों को प्राथमिकता दी जाएगी। वे शनिवार को हरियाणा भवन नई दिल्ली में भाजपा संगठन के नेताओं व कार्यकर्ताओं से वर्चुअल मीटिंग के दौरान बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार शिक्षा, कृषि एवं किसान कल्याण सहित अन्य सभी क्षेत्रों व वर्गों के लिए कल्याण के लिए प्रतिबद्ध है। जनता की जरूरत व उसकी सेवा के लिए जो भी अच्छा होगा उसके लिए कार्य किया जा रहा है। प्रदेश सरकार हरियाणवी संस्कृति व पर्यटन के विकास के लिए भी निरंतर कार्य कर रही है। सरकार का प्रयास है कि प्रदेश के इन दोनों क्षेत्रों की पहचान विश्व स्तर पर हो। स्कूल एसोसिएशन 25 फरवरी को सीएम के साथ करेंगे बैठक, शिक्षा निदेशालय ने जारी किया पत्र। प्रदेश में आठवीं कक्षा की बोर्ड की परीक्षा का विरोध कर रही स्कूल एसोसिएशन के सीएम मनोहर लाल के साथ आने वाली 25 फरवरी को चंडीगढ़ में बैठक होने वाली है। इस संदर्भ में शिक्षा निदेशालय ने 12 ऐसी एसोसिएशन को पत्र लिखकर चंडीगढ़ में दोपहर बाद तीन बजे होने वाली बैठक के लिए आमंत्रित किया है। बैठक में शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर के अलावा शिक्षा विभाग के आला अधिकारी भी शिरकत करेंगे। काबिल गौर है कि प्रदेश में स्कूल एसोसिएशन लगातार आठवीं की बोर्ड परीक्षा का विरोध कर रही है।
बकरी पालन के लिए सरकार दे रही है सब्सिडी, कम लागत में शुरू कर रही है व्यवसाय। रोजगार की मांगों को लेकर कई बार युवा इसके विरोध में अपना आक्रोश प्रदर्शन भी दिखा चुके हैं। वहीं दूसरी तरफ बेरोजगारी से परेशान कई युवाओं ने खुद का व्यवसाय भी आरंभ कर दिया है। खुद का व्यवसाय शुरू करने के लिए केंद्र और राज्य सरकार की तरफ से भी मदद दी जा रही है। सरकार ने कई तरह की योजनाएं शुरू की हैं, जिसकी मदद से आप आत्मनिर्भर बनकर दूसरों के लिए भी रोजगार पैदा कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो बकरी पालन का व्यवसाय शुरू कर सकते हैं और अच्छा मुनाफा भी कमा सकते हैं। इसके लिए केंद्र सरकार मदद भी कर रही है। अन्य रोजगार के मुकाबले इसमें कम खर्च आता है। ग्रामीण इलाकों में रोजगार को बढ़ाने के लिए खासकर बकरी पालन शुरू करने के लिए सरकार की ओर से सब्सिडी दी जाती है। बकरी पालन की शुरुआत करने के लिए आवेदन लिखकर आप अपने नजदीकी विकास खंड के पशु चिकित्सा अधिकारी के पास जमा करा सकते हैं, जहां चयन समिति इस पर निर्णय लेती है। पंजाब चुनाव में बाबा राम रहीम का फरमान, बीजेपी को वोट दें, 40 लाख फॉलोअर्स के लिए देर रात जारी हो सकता है कोडवर्ड। पंजाब में रविवार को होने वाली विधानसभा चुनाव में सबकी नजरें डेरा सच्चा सौदा के रुख पर टिकी हुई हैं। राज्य में डेरा समर्थक 40 लाख वोटर्स हैं, जो राज्य की कुल 117 सीटों में से 70 सीटों पर सीधे असर डालते हैं। यानी ये वोट जहां पड़े सरकार उसकी बननी तय है। बताया जा रहा है कि डेरे का वोट बीजेपी को जा सकता है। इस पर सारी चर्चाएं पूरी हो चुकी है। डेरा प्रमुख की तरफ से फॉलोअर्स को बीजेपी को वोट करने का फरमान जारी कर दिया गया है। इसके लिए डेरा समर्थकों को देर रात कभी भी कोडवर्ड जारी हो सकता है। बता दें कि फरलो पर जेल से बाहर आए डेरा प्रमुख राम रहीम के मामले में सोमवार को हाईकोर्ट में सुनवाई भी होनी है। इसमें तय होगा कि उनकी फरलो रद्द की जाएगी या नहीं। बीजेपी के समर्थन की बात को पब्लिक डोमेन में नहीं लाया जा सकता है। इसकी भी एक खास वजह है। दरअसल सामना सीट से निर्दलीय प्रत्याशी परमजीत सिंह कोहली ने पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट में एक याचिका दायर कर आरोप लगाया है कि डेरा सच्चा सौदा का वोट हासिल करने के लिए बीजेपी सरकार ने डेरा प्रमुख राम रहीम को फरलो दिलाया है। हाईकोर्ट ने हरियाणा सरकार को सोमवार को जवाब दाखिल करने का नोटिस भी भेजा है। हालांकि रविवार को ही वोटिंग होने से इस याचिका का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। फिर भी डेरे की कोशिश यही है कि फॉलोअर्स को गुपचुप तरीके से बीजेपी को वोट करने का मैसेज पहुंच जाए। हरियाणा में 223 तहसीलदारों, एक सौ छिहत्तर पटवारियों और छियानवे क्लर्कों को नोटिस जारी, होगी बड़ी कार्रवाई। हरियाणा राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव पी के दास ने साफ कर दिया है कि हरियाणा के विभिन्न हिस्सों में हुए रजिस्ट्री में गोलमाल के मामलों को लेकर राज्य सरकार पूरी तरह से गंभीर है। पी के दास ने कहा है कि किसी भी तरह के दबाव बनाने और इकट्ठा होकर विरोध जताने से काम नहीं चलेगा, बल्कि जिन कर्मियों को नोटिस भेजे गए हैं उनको समयबद्ध तरीके से उसका जवाब देना चाहिए। दास ने कहा है कि जाँच में निर्दोष को छेड़ा नहीं जाएगा और जिन लोगों ने गोलमाल किया है उन पर हर सूरत में शिकंजा कसा जाएगा। यहाँ पर उल्लेखनीय है कि हरियाणा में होने वाली रजिस्ट्रियों में अनियमितताएं मिलने और पटवारियों, नायब तहसीलदार आदि की मिलीभगत की बात सामने आने के बाद बड़ी संख्या में कार्रवाई की जा रही है। पूरे प्रदेश भर के मंडलायुक्तों से इस संबंध में रिपोर्ट भी प्रदेश मुख्यालय पहुंच गई है। उक्त रिपोर्ट में बताया गया है कि 125 तहसीलदार और अठानवे नायब तहसीलदारों, वहीं एक सौ छिहत्तर पटवारी और छियानवे रजिस्ट्री लिपिकों को कारण बताओ नोटिस जारी किए गए हैं। इतनी बड़ी संख्या में नोटिस दिए जाने के कारण विभाग में गोलमाल कर मोटा माल बटोरने वालों की नींद हराम हो गई है।
हरियाणा पुलिस रिक्रूटमेंट 2022 हरियाणा में ड्राइवर पदों पर जल्द होगी भर्ती। हरियाणा पुलिस ड्राइवर में नौकरी पाने की इच्छा रखने वाले युवाओं के लिए अच्छी खबर सामने आई है, क्योंकि जल्द ही ड्राइवर के पदों पर भर्ती निकाली जाएगी। इस संबंध में गृह मंत्री अनिल विज ने अधिकारियों से बैठक करने के बाद प्रस्ताव भेजने की बात कही है। जानकारी के मुताबिक हरियाणा पुलिस में ड्राइवर के हजारों पदों पर भर्ती होगी। इसके अलावा हरियाणा पुलिस में कुक और ग्रुप डी के पदों पर भी भर्ती की जाएगी, क्योंकि अनिल विज ने राज्य के हर थाने में एक कुक और एक ग्रुप डी के कर्मचारी तैनात करने के आदेश दिए हैं। यह भर्ती प्रक्रिया हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा करवाई जाएगी। सूक्ष्म एवं लघु उद्योगों के प्रोत्साहन के लिए आवेदन आमंत्रित, इच्छुक उद्यमी तेईस तक कर सकते हैं ऑनलाइन आवेदन। हरियाणा सरकार ने सूक्ष्म एवं लघु उद्योगों के प्रोत्साहन के लिए विभिन्न श्रेणियों में उत्कृष्ट कार्य करने वाले सूक्ष्म एवं लघु उद्योगों को पुरस्कार देने के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। इच्छुक सूक्ष्म एवं लघु उद्योग के उद्यमी तेईस फरवरी तक Haryana industry dot G O V dot in oblique M S M E site पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। विजेता रहने वाले को पाँच लाख रुपए का पुरस्कार दिया जाएगा। कृषि एवं पशुपालन मंत्री जेपी दलाल ने कहा है कि भिवानी में 25 से 27 फरवरी तक लगने वाली राज्य स्तरीय पशु प्रदर्शनी ऐतिहासिक होगी। उन्होंने कहा कि हरियाणा के महामहिम राज्यपाल श्री बंडारू दत्तात्रेय राज्य प्रदर्शनी का 25 फरवरी को सुबह 10 बजे शुभारंभ करेंगे। इसी दिन दोपहर के सत्र में 12 बजे पशुपालन मंत्री भारत सरकार पुरुषोत्तम रूपाला मुख्य अतिथि होंगे। उन्होंने कहा कि छब्बीस फरवरी को प्रातः दस बजे केंद्रीय पशुपालन राज्य मंत्री डॉक्टर संजीव बालियान मुख्य अतिथि रहेंगे तथा भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ विशेष अतिथि होंगे। उन्होंने बताया कि सत्ताईस फरवरी को प्रदर्शनी के समापन समारोह में हरियाणा के मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर मुख्य अतिथि होंगे। प्रदर्शनी के दौरान पशुपालकों व किसानों के लिए भोजन व रहने के लिए समुचित व्यवस्था की गई है। उन्होंने कहा कि गाँव के लिए स्पेशल बसें जाएंगी, जिसमें सवार होकर पशुपालन या किसान प्रदर्शनी में आएंगे और बसों के माध्यम से ही वापस अपने घर पहुंच जाएंगे। उन्होंने कहा कि किसानों या पशुपालकों को किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होने दी जाएगी। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी H S S C advertisement number पंद्रह ओब्लिक दो हज़ार उन्नीस कैटेगरी नंबर चार और बीस एम पी एच डब्ल्यू पदों की भर्ती का परिणाम जारी कर दिया गया है। इन पदों के लिए जिन उम्मीदवारों ने आवेदन किया था वे आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अपना परिणाम देख सकते हैं। बता दें कि हरियाणा एस एस सी की ओर से जारी इस वैकेंसी में कुल चार हजार तीन सौ बाईस पदों पर भर्तियां होंगी। इन पदों पर आवेदन की प्रक्रिया बीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को प्रारंभ हुई थी। तेईस फरवरी को राजस्थान का बजट आने वाला है। बजट से पहले नए जिलों की मांग ने एक बार फिर जोर पकड़ा है। प्रदेश के मौजूदा 24 बड़े जिलों का बंटवारा कर 50 से ज्यादा जगहों से नए जिलों की मांग उठ रही है। कांग्रेस और सहयोगी दलों के विधायक जिले बनाने के लिए सबसे ज्यादा जोर लगा रहे हैं। नए जिले बनाने की मांग से वोट बैंक भी जुड़ा हुआ है, इसलिए अंदरखानी लॉबिंग तेज हो गई है। पिछले चौदह साल में कोई नया जिला नहीं बना है। बता दें कि तेईस जिलों का पचास जगहों से नए जिले बनाने की मांग उठ रही है, वो इस प्रकार से है। सीकर से नीम का थाना, फतेहपुर शेखावटी व श्री माधोपुर, जयपुर से सांभर लेक, शाहपुरा, फुलेरा, कोटपुतली, बाड़मेर से बालोतरा, जैसलमेर से पोखरण, अजमेर से ब्यावर, केकड़ी, मदनगंज, किशनगढ़, जोधपुर से फलोदी, नागौर से डिडवाना, कुचामन सिटी, मकराना, मेड़ता सिटी, वहीं चूरू से सुजानगढ़, रतनगढ़, सुजला क्षेत्र, जो कि सुजानगढ़, जसवंतगढ़ और लाडनू का क्षेत्र मिलाकर सुजला के नाम से भी जिले बनाने की मांग उठ रही है। वहीं बात करें श्री गंगानगर की तो अनूपगढ़, सूरतगढ़, घड़साना, श्री विजयनगर, हनुमानगढ़ से नोहर बहादरा, बीकानेर से नोखा, कोटा से रामगंज मंडी, बारां से छपड़ा, झालावाड़ से भवानी मंडी, अलवर से बहरोड, खैरथल, भिवाड़ी, नीमराना, वहीं भरतपुर से डीग, बयाना, कामा, सवाई माधोपुर से गंगापुर सिटी, करौली से हिंडौन सिटी, भीलवाड़ा से शाहपुरा, चित्तौड़गढ़ से रावतभाटा, उदयपुर से सलमबूर, खेरवाड़ा व सराड़ा, पाली से बाली, सुमेरपुर व फालना, तो वहीं जालोर से भीनमाल को जिला बनाने की मांग लगातार उठ रही है। यूक्रेन में चरम पर तनाव, रूस ने टेस्ट की घातक हाइपरसोनिक मिसाइल अमेरिका के पास भी नहीं है तोड़, अमेरिका का दावा जंग के दिन नजदीक। यूक्रेन से जंग की आशंकाओं के बीच रूस ने तीन बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइलों के साथ परमाणु अभ्यास शुरू कर दिया है। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने इस अभ्यास की शुरुआत की और बेलारूस के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर लुकाशेंको के साथ मिलकर कंट्रोल रूम में बैलिस्टिक मिसाइलों के टेस्ट को भी देखा। इस अभ्यास में लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलों को भी शामिल किया गया है। रूस के सामरिक युद्धाभ्यास से पश्चिमी देशों की चिंताएं बढ़ गई हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन का मानना है कि रूस हमले का निर्णय ले चुका है और वो परमाणु हमले के विकल्प पर भी विचार कर रहा है। परमाणु अभ्यास में हाईटेक हाइपरसोनिक क्रूज और परमाणु बैलिस्टिक मिसाइलों का परीक्षण किया गया है। वहीं इस अभ्यास में रूस के बमवर्षक विमान टी यू नाइन्टी फाइव और पनडुब्बी, रूस के जेट, हेलीकॉप्टर, टैंक और पैराट्रूपर्स, पैदल सैनिक बड़े पैमाने पर शामिल किए गए हैं। रूस के सैन्य अभ्यास के दायरे में यूक्रेन का तटीय इलाका भी है। इससे यूक्रेन के बंदरगाहों के लिए भी खतरा बढ़ गया है। नई सैटेलाइट तस्वीरों से खुलासा हुआ है कि रूस ने यूक्रेन की सीमा से सटे अपने एक हवाई ठिकाने पर भी बड़े पैमाने पर लड़ाकू विमानों का बेड़ा तैनात कर रखा है। सोने में निवेश करने का अच्छा मौका, अगले तीन से चार महीनों में बावन हजार पार कर सकता है गोल्ड। छप्पन साल में भाव तिरसठ रुपए से पचास हजार पहुंचा। वहीं crypto currency price update, bitcoin और इथेरियम सहित ज्यादातर प्रमुख क्रिप्टो करेंसी में गिरावट। बिटकॉइन सत्तावन हजार से ज्यादा फिसला। बिटकॉइन चौबीस घंटे में गिरावट के साथ इकतीस लाख बासठ हजार रुपए पर कारोबार कर रहा था। इस दौरान इसकी कीमत में सत्तावन हजार रुपए से ज्यादा की गिरावट सामने आई है। इथेरियम की बात करें तो आज इसमें बिटकॉइन से भी ज्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। इथेरियम में बीते चौबीस घंटे के दौरान चार दशमलव चार दो परसेंट गिरावट देखी गई। यह दस हजार दो सौ एक रुपये गिरकर दो लाख बीस हजार रुपये पर पहुंच गया है। फ्लिपकार्ट पर शुरू हुई कूलिंग डेज सेल, लगभग आधी कीमत पर मिल रहे हैं एसी, कूलर, फ्रिज और पंखे। गर्मी आने वाली है, उससे पहले ई कॉमर्स साइट यानी फ्लिपकार्ट ने नई सेल शुरू कर दी है। इस सेल का नाम फ्लिपकार्ट कूलिंग डेज रखा गया है। इसमें फैंस, एयर कंडीशनर यानी एसी, कूलर, रेफ्रिजरेटर्स जैसे प्रोडक्ट पर बम्पर डिस्काउंट दिया जा रहा है। यानी गर्मी आने से पहले आप सस्ते में इन प्रोडक्ट्स को खरीद सकते हैं। फ्लिपकार्ट कूलिंग डेज सेल बाईस फरवरी तक चलेगी। व्हर्लपूल एक ton five star split inverter AC को अभी सेल में तीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए में बेचा जा रहा है। फाइव स्टार एसी होने की वजह से काफी बिजली बचाता है। इसमें स्लीप मोड, ऑटो रिस्टार्ट जैसे कई फीचर्स भी दिए गए हैं। इसके अलावा भी आप इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स पर भारी छूट पा सकते हैं।